हजबन और वाइफ एक ओल्ड डाउन में वापस आया और यही पर वाइफ का एक्स बॉइफ्रेंड था जब एक्स बॉइफ्रेंड इनके घर पर काम करने लगता है तो सब कुछ कॉंप्लिकेटेड हो गया हेलो फ्रेंड्स आज मैं आपको स्ट्रॉड डॉक्स एक हॉलिवड थिलर मुवी एक्सप्लेंड करने वाला हूँ अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है तो प्लीज इसे लाइक और कमेंट जरूर कर दीजेगा अब बिना किसी दरीके एक्सप्लेंशन स्टार्ट करते है मुवी स्टार्ट होती है और एक कबल अपने ओल्ड टॉम में वाउपर जा रहा था एक्च्छल में टाउन वाइफ का है यहाँ पर वाइफ का नाम है एमी और हस्बंड का नाम है डेविड बहुत सालों पहले अपने ड्रेम्स को कम्लेट करने के लिए एक्ट्रेस बनने के पहले एमी के फादर की टेथ हुई तो उनका घर उसे मिल चुका है तो इसे टाउन में आकर अभे रहने वाले थे इस टाउन में आने के बाद एमी को अपने बच्छपन की सारी यादे आ रही थी एक बार में पोश्चते हैं बार में सब लोगों ने एमी और उसके निव डाला था और इसी जौब के लिए चारली ने अपलाई किया है तो इसके बारे में बात करता है डिवीड को अच्छा लगा कि एमी चारली को जानती है तो इसी वज़े से उसने घर रिपेरिंग का काम उसे दे दिया डिवीड जब बार पर जाकर ट्रिंक ले रहा था तो यह यहां की लोकल को उसने जगड़ा स्टार्ट कर दिया उन्हें बहुत जादा पीनी थी पर बार्टेंडर उन्हें मना कर रहा था यह जगड़ा और भी बढ़ने लग यहां का शेरी बाकर यहां सब चीजी कूल डाउन करता है इस टाउन में सब लोग बहुत ही अग्रेसिव लगता है यही बार में डेविड ने एमी और चारली की फोटो देखी जब वो स्कूल में थे तब एक दूसरे को डेट करते थे इसी टाउन में एक मेंडली अंस्टेबल आदमी भी है जिसका नाम है जेरीमी एक्च्वल में जेरीमी को बहुत सालों पहले में बेंडल हॉस् किये और वहाँ से चला गया घर आते वक्ट डेविड ने एमी से पूछा या चारली तुम्हारा बॉइफ्रेंड था एमी पूछती है क्या तुम्हें जेलस लगा फाइनली मैं तुम्हारी वाइप बनी यह दोनों मिलकर फिर अपना हाउस देखते हैं इन्हें बहुत सारे काम की जरूरत पड़ेगी पर फिर भी इसके लिए वो एक्साइटेड है इनका शिफ्टिंग का काम स्टार्ट हो जाता है डेविड एक न्यू मूवी पर काम कर रहा था तो इसी वाज़े से वो मूविंग में हेल्प नहीं कर बाता तो एमी सब चीज़े देख लेती है चार्ली भी बात मान गया हमें इन दोनों की कन्वरसेशन से लगता है यह शायद अब ट्रबल होगा पर चार्ली ने इसे लाइटली लिया हुआ था थोड़ी देर में डेविड जब अपनी बूप पर काम कर रहा था तो अचार्ली का फ्रेंड घर में आ गया उसने बीर नि कर उससे बात कर सकता है डेविड ने फिर चार्ली से इसके बारे में बात कि चार्ली को भी कुछ भी कलत नहीं लगता आथ चार्ली को उपने फ्रेंड के साथ जल्दी हंटिंग पर जाना था तो काम वैसे ही छोड़कर वो चले गए रात में चार्ली और उसके फ्रेंड मिल रहे थे और खेलती-खेलती इंटीमेट होके निकसिन में हम कोच और जेरेमी के ब्रदर को देखते हैं एक्चॉल में कोच की एक बेटी है जिसके आसपास हमेशा जेरेमी खुमता रहता है कोच ने जेरेमी के ब्रदर को कहा इसे जल्दी से मेंटल हॉस्पिटल में तुम डाल जेरेमी का ब्रदर भी अशोर करता है कि वो कोई भी ट्रबर क्रेट नहीं करेगा इसके बाद नेक्स डे मॉर्निंग में एमी रनिंग कर रही थी रनिंग करते चारली और उसके सब फ्रेंड्स उसे बहुत बुरी नजरों से देखते हैं उसे बहुत जादा अनकमफटेबल ल भेहनोगी तो तुम्हें रिस्पेक्ट मिलेगी डेविड की इस घटिया सोच पर एमी को बहुत जादा गुस्सा आता है वो फिर अपने उपर के कमरे में गई वहां से चारली और उसके फ्रेंड्स को देख सकती थी उसने अपना टॉप निकाल कर उन्हें अपनी बॉड़ तो वो भी उनकी पीछे पीछे आ रहा था वो बहुती स्लो कार चलाते 30 के स्पीड पर जो डेविड को अच्छा नहीं लगता वो से आगे जाने के लिए सैट दे नहीं रहे थे डेविड को जब उन्होंने सैट दी तो आगे कंस्ट्रक्शन चल रहा था डेविड कुछ भी को जेरेमी के साथ फ्लर्ट करता देखा इसका मतलब है जेरेमी खुच जाकर कोच की बीटी के साथ बात नहीं करता वही उसके पास आती है लास्सीन में इसी बात को लेकर जेरेमी के ब्रदर और कोच में फाइट हुई थी डेविड फिर बार में गया और वहाँ पर कुछ फ्रेंड्स बनाने की कोशिश करता है एक आदमी ने उसे फुटबॉल के गेम के लिए इनवाइट किया सब में खुल मिल जाने के लिए डेविड भी इसके लिए हा कहता है इसके बाद नेकसिन में एमी और डेविड चर्च में आय हुए थे डेविड गॉड पर बिलिव न इस तरीके से चर्च के बीच में उठकर जाना यह बहुत ही गलत है यह कुछ लोगों को डिस्रिस्पेक्टफुल लग सकता है वो इसे एक टाइप की धंकी दे रहा था डेविड भी बात मान गया डेविड चार्ली से यहता है मुझे बाइबल से एक बात यात है नेबर की वाइफ पर नजर नहीं डालनी चाहिए चार्ली ने का कि अगर नेबर की वाइफ तुम पर नजर डाल रहे हो तो क्या किया चाहे यह खहे कर वो चला गया इसके बाद नेक सीन में गेम देखने के लिए सारा टाउन आया हुआ था एमी कोच की बेटी से बात कर रही थी तब वो कोच को रोगने की कोशिश करती है पर कोच का एमी पर भी गुसा हो गया था चार्ली यह सब देखता है और कोच को कंट्रोल कर लेता है डेविड ने एमी को यहाँ से चलने के लिए कहा एमी डेविड पर भी गुसा थी कि उसने कुछ भी नहीं किया डेविड कहता है कि इस तरीके से fight करना ये उसके principal के खिलाफ है आज राट डेविड ने जब अपना closet खोला तो उसमें cat को hang कर दिया गया था वो देखकर बहुत ही disturb हो जाता है एमी इस पर बहुत जातों गुसा हो कि उसे पता था Charlie या उसके कुछ friends नहीं किया होगा डेविड कहता है हम directly उन्हें accuse नहीं कर सकते हमारे पास कुछ prove होना चाहिए एमी पूछती है क्या तुम कुछ भी करने नहीं वाले है डेविड कहता है कि मुझे आसपास मेरी cat कहीं भी मिलनी रही उनके expression से हमें बहुत सारी चीज़े पता चलेगी एमी के फादर को hunting बहुत अच्छी लगती थी इनका एक trap घर में पड़ा हुआ था तो इसी को लगाने के लिए डेविड ने चारली से help ली एमी यहावर इनके सामने दूद लेकर आती है कहती है मेरी cat मुझे कहीं भी मिल नहीं रही ये देखकर सारे लोगों के expression change हो गए थ तो उन्हेंने डेविड को भी invite किया डेविड को लगता है कि अगर उनके साथ क्या उनसे जरा friendship की तो सब कुछ ठीक हो जाएगा तो इसलिए अगले दिन उनके साथ चला क्या चारली हंडिंग के लिए नहीं आया हुआ था हंडिंग करते करते अचानक से एक डियर डेविड के बास से गया चारली की फ्रेंड उस पर गूली चलाते है और यह डेविड को लगने वाली थी उन पर बहुत जादा गुसा हो जाता है वो लोग भी गुसे में डेविड को जंगल में छोड़ कर वहां से चले जाते है इसे के पैरलल में चारली एमी के घर पर पहुच जात है एमी उसे घर में आने देने के लिए मना करे थी पर फिर यह जबरदस्ती घर में घुस गया उसे जबरदस्ती करने लग जाता है एमी नोसे रेजिस्ट करने की कुशिश की पर वो कुछ भी कर नहीं पाए चारली के साथ उसका फ्रेंड भी था उसने भी एमी का रेप किय डेविड रोड पर लिफ मांगता है तो शेरिफ उसके पास आया गहता है तुम यहाँ पर राइफल लेकर कर क्या रहे हो इस जगा पर हंटिंग करना अलाउड नहीं है एक सिरियस ओफेंस था और जेल में भी जा सकता है डेविड बहुत ही गुसा हो चुका था तारी बाद उ उसे कुछ भी बदा नहीं पाती उससे कहती है तुम एक कावर्ड हो जब है मेरा घर है हम हमारे घर से भाग नहीं सकते है वो कहता है कल मैं चारली को आपर करसे नहीं से चला जाता है जो भी हुआ इस सबसे एमी मूओ ओन करना चाहती थी आज राज सारा टाउन में कर गेम देखने के लिए जा रहा था तो यहीं देखने के लिए एमी और डेविड दोनों आये यही वफेस है कोज की बीटी जेरेमी से बात करने लगती है घैती है कि मेरे गेम के लिए कुछ टाइम है, हम कही पर चल सकते हैं, वो से अपने लौकर रूम में लेकर गए, उसे किस करने लगती है, उसके साथ इंटिमेट होने वाली थी, कोच ने नोटिस किया, तो उसकी बेटी कही भी आसपास दिखाई नहीं दे रही, वो सबसे पूछता है, तो उस ने हाथ रख दिया, कि वो कुछ भी ना बोले, मुव पर हाथ रखने की वज़े से, कोच की बेटी का दम घुटने लग गया था, कोच जब यहां से चला गया, तब तो उसकी बेटी की डेथ हो गई थी, ये सब देखकर जेरेमी को बहुत शौक लगा, ये सब एक्सिरेंट की वज़े से, जेरेमी के हाथ पर चोट आ गई थी, डेवीड जल्दी से जाकर उसे हेल्प करता है, जेरेमी सिर्फ एक ही बात कर रहा था, कि ये सब मिने नहीं किया, डेवीड ने एम्बूलन्स को कॉल किया, और जेरेमी को अपने घर ले कर जाता है, हर जगा अबर कोच जेरेमी बार बार बता रहा था, और कोच की बेटी उसके पास नहीं है, तो डेवीड समझ गया, इशायद कोच की बेटी को कुछ हो गया है, और सारा ब्रेम जेरेमी पर आएगा, अगर जेरेमी को बाहर भेज देता है, तो सारे लोग मिलकर उसे मार डालेंगे, तो इसी वज़े से वो जेरेमी को बाहर नहीं भेजता, वो गहता है कि पुलिस को बोला, उसके बाद ही हम जेरेमी को बाहर भेजेंग यहाँ पर बहुत सारा noise हो रहा था तो शेरिफ भी वहाँ पर पहुज गया सारे लोगों के हाथ में गन थी शेरिफ ने सब लोगों को शान्त होने के लिए कहा शेरिफ जाकर डेविड से बात करता है कहता है जेरिमी को मुझे दे तो सब कुछ ठीक हो जाएगा शेरिफ ही लो पूली चला कर उसे मार डाला डेविड देखकर बहुत जादा डर जाता है जल्ली से जाकर उसने सब डोर्स वेगरा सब कुछ लॉक कर दिया एमी भी बहुत जादा डर चुकी थी वह गहती है पार बहुत सारे आदमी है अभी हेल्प के लिए किसी को भी कॉल भी नहीं कर सक गर में उसने ट्रैप बिचा दिया उसके पास जो भी कुकिंग को ओईल था इस सारा को जो बॉइल करने लग गया चारली और उसके फ्रेंड घर में आ नहीं पा रहे थे तो बाहर डेविड की बहुत ही एक्सपेंसियों कार उन्हेंने फोड दी चारली का एक आदमी खिडक में और डाल देता है उसने दो लोग को इंजोर किया तो डेविड अपने घर में गाने लगाता है एक ओपन इंवाइट था फाइट के लिए चारली भी इस बात से इंप्रेस्ट हुआ चारली और उसके फ्रेंड गाड़ी में बैठता है ये गाड़ी डारेटली उन्होंने उनके वॉल में डाल दी अब कोश घर में अंदर खोस आया था डेविड छुप किया और कोश से उसकी गन उसने ले ली उसे शूट करकर वो मार डालता है सबको मारते मारते उसके गोलिया खतम होगे और अभी तक चारली जिन्दा था चारली का फ्रेंड और वो जल्दी से चारली का फ्रेंड भी गुस्सा तो एमी goardने वाला था पर चारली उसे गन नीचे रखने के लिए तौब एमी ने अपनी गन ली और चारली का फ्रेंड को मार डाला इसे एम्बूश में डेविड चारली पर हमला कर देता है डेविड उसे कुछ भी ट्रैप लेकर डारेटली चारली के हेड में डाल दिया उसकी इंस्टंटली डेथ होगे फाइनली एमी के साथ जो भी हुआ इसका बदला डिवीड ने ले लिया इसी के साथ यह मुवी एंड हो जाती है अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज इस लाइक कर दिजे झाल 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